मुरलीगंज जो थाना प्रभारी हैं, वे विशुद्ध रूप से क्रिमिनल ब्रेन का है, वह हत्या का सुपारी लेता है और हत्या कराता है भला और इंसान आदमी का। यह एक देश की सैनिक, रिटायर्ड सैनिक चोर डकैत होता है।
ये तो ये तो आपका आरोप है ना।
आज देश की, देश जो है, हम लोग सुरक्षित हैं सैनिक के बल पर। ग्रामीण लोग जो बोला बोला शासन प्रशासन के हवाले जब गया, वो भी बोल दिया कि आपराधिक है, पैसा चाहिए दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तब जाएंगे। उसको भी चाहिए एक सौ बारह जो है उसको भेज देता है, वो भी टका खोजने लगता है। जब तक इसको न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम लोगों को आत्मा का शांति नहीं मिलेगा। न्याय लेके रहेंगे और दोषी को फांसी पर चढ़ा के रहेंगे।
आप देख रहे हैं WeeHours News, एक नजर सच्चाई की ओर।
इस क्षेत्र के जिला परिषद बेबी यादव जी हमारे साथ मौजूद हैं। जिस प्रकार से ये हादसा हुआ है, हादसा नहीं है ये, ये हत्या हुई है, क्या कहेंगे इस पर?
इसके लिए आपको धन्यवाद। ये बहुत उच्च स्तरीय ये साजिश है और साजिश करके अमेरिकानंद यादव को लपटोल बिशनपुर बुलाया गया। कुछ तथाकथित चंद लोग इसको साह के कि चलिए हम आपको मदद करेंगे, वहाँ ये अकेला पड़ गया। वो लोग साजिश के तहत सारे लोग ग्रुपबाजी करके इसका हत्या कर दिया पीट पीट के। उसका हत्या वहाँ नहीं हुआ और वहाँ की लोग और वह थाना प्रभारी मुरलीगंज मिली भगत वो मोटी रकम पहले से ले चुका था और ये जिंदा रहता, ये इसको जो है जानबूझ के जब पुलिस के हिरासत में गया तो पुलिस का कर्तव्य बनता है कि उसका रक्षा करना और बचाना, इलाज कराना। इसका जानबूझ के हत्या किया गया है। इसके लिए हम मांग करते हैं सरकार से कि हत्यारा को अभिलंब एसपी ट्रायल चला के उसको फांसी की सज़ा होना चाहिए। यह निलंबित और सस्पेंड से नहीं काम चलने वाला है। पंद्रह दिन और महीना दिन के अंदर टोटल मुजरिम को, हत्यारा दोषी को फांसी होना चाहिए, तब हम लोगों का आत्मा शांत होगा। इस इलाके का लोगों की जो आँख से आंसू गिर रहा है, एक बहुत बड़ा देश सेवक, देशभक्त अमेरिका आनंद यादव थे और बहुत व्यवहारिक संस्कारी और उसके वाणी से मौज चुटता था। वैसा आदमी हम नहीं देखे अभी तक। इतना व्यवहारिक संस्कारी देश के लिए सेवा किया, उस व्यक्ति व्यक्ति को बर्बरता पूर्वक चिल्लाते रहा। देख रहे हैं वीडियो में कि हथकड़ी लगा हुआ है, टांग पटक के किसी खतरनाक और टेररिस्ट और आतंकवाद की तरह उसके साथ व्यवहार किया जाता है। न उसको पानी दिया, न उसको इलाज किया। अगर उसका सही समय पर ट्रीटमेंट होता तो यह व्यक्ति आज मौत की नींद नहीं सोता, ये हम लोगों के बीच जिंदा आता। लेकिन
जिस प्रकार से जिस प्रकार से बदमाश और चोर कह करके मारा गया उसको, क्या कहेंगे पुलिस कितना जिम्मेदार है इसके लिए?
पुलिस तो इसमें सर्वोसर्वा दोषी है, इसलिए कि हम मांग करते हैं कि पुलिस <clears throat> जो महकमा है इतना अपराध को बढ़ावा देता, आपराधिक से साठ-गांठ कर लिया है कि पुलिस पर से आप लोगों का विश्वास हट चुका है। ऐसे मुरलीगंज जो थाना प्रभारी हैं वे विशुद्ध रूप से क्रिमिनल ब्रेन का है, वह हत्या का सुपारी लेता है और हत्या कराता है भला और इंसान आदमी का। यह
ये तो ये तो आपका आरोप है ना।
ये साबित है तो आरोप क्या, ये कई हत्या करवाए हैं ये दरोगा, इसका ये पेशा है, पेशेवर क्रिमिनल है ये। हम मांग करते हैं
पेशेवर क्रिमिनल होता तो ये थाना प्रभारी थोड़े बनते।
लाइसेंस और पेशेवर हो ही गया ना। लाइसेंस इसको ऐसे व्यक्ति को लाइसेंस नहीं मिलना चाहिए, लाइसेंस ऐसे व्यक्ति को नहीं मिलना चाहिए।
आप थाना प्रभारी की बात कर रहे हैं।
थाना प्रभारी के जिंदा यहाँ से गया, मैंने हुक हुक कर रहा था, फर्स्ट क्लास वहाँ पर देखते हैं हथकड़ी में वीडियो था, वीडियो देख रहे हैं ना, हथकड़ी में उठता है फिर उसको धकल देता है। ये चिल्लाते चिल्लाते कह रहा है कि हमको पानी दीजिए, दवाई कराइए, लेकिन एक भी बात नहीं सुना उसका। हम मांग करते हैं सरकार से कि हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज से या सिटिंग जज से इसका जांच करावे, ताकि और दूध का दूध और पानी का पानी क्लियर हो जाएगा और दोषी को सज़ा मिलेगा और फांसी की सज़ा मिलेगा, ऐसा मेरा मांग है।
पीड़ित परिवार को लेकर के आप लोग के क्या स्टैंड रहेगा?
पीड़ित परिवार को
जिस प्रकार से हम देख रहे हैं कि दो बच्चे हैं, दोनों पढ़ाई कर रहे हैं, कहीं मेडिकल कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं, इकलौता कमाने वाले थे, इनकी हत्या हो गई। माताजी भी और पिताजी भी दोनों ज़ईफ़ हैं, बूढ़े हो गए हैं, बीवी भी हाउस हाउस वाइफ है, तो अब क्या होगा, क्या करेंगे आप लोग इनकी मदद?
हम लोग को जो <clears throat> बन पाएगा, बन पड़ेगा वही जो है उसका मदद करेंगे। और सरकार से, बिहार सरकार से मांग करते हैं कि इसका भरपाई इसके बच्चा का, परिवार का सरकार उठावे और उस बच्चा जो दो गो है उसका वो M B B S complete किए हैं, उसका भी सरकार खर्चा वहन करे, यही मेरा सरकार से मांग है। और ये घटना को कम से कम हाई कोर्ट के इन लोगों की जांच पर भरोसा नहीं है, जिला प्रशासन पर नहीं है भरोसा हमको। हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज से इसका जांच करावे और अगर
हाँ बोलिए, बोलिए आगे बोलिए ना, बोलिए।
हाई कोर्ट की रिटायर्ड जज से उससे नहीं बन पाता है तो केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई से जांच हो। इसमें बहुत आदमी फंसेंगे। अभी
हत्या का मुख्य कारण क्या हो सकता है?
हत्या का इसका जो है बहन बहने का बहन का जमीन हड़प लिया था वो लोग, वही समझौता में गया था, उसका भरण पोषण इसको जो है कि से साजिश करके बोलाया, वहाँ पर घात लगा के पहले से वो लोग तैयार था, अचानक अटैक किया इस पर, जो कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा नहीं होना चाहिए। उस समाज के लोगों से भी हम <clears throat> कहते हैं कि वहाँ की मर गया था जनप्रतिनिधि है, गणमान्य व्यक्ति, कम से कम बीच बचो आना चाहिए करने के लिए, ताकि इसका रक्षा हो पाता। यहाँ भी किसी जगह
वो तो वीडियो में सामने दिख रहा है कि वो जिंदा है, दो हाथ में हथकड़ी लगा हुआ है। उसके बाद वो इलाज करने के लिए विनती कर रहे हैं सबसे, लेकिन कोई बात सुन नहीं रहे। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है तीन चार घंटे तो वो जीवित रहे होंगे वहाँ पर। अगर समय रहते इलाज हो गया होता तो आज आज नहीं मरते वो।
वो वहाँ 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 पर जो है लपटोल बिशनपुर में बहिनियार में उसका जो हुआ हुआ, थाना जब आया प्रशासन तो थाना के हवाले जब गया ही तो इसको थाना को बचाना चाहिए, ये बच जाता है, इसको जानबूझ के थाना मिली भगत कर
मानवता मानवता है कहाँ आजकल, तो मानवता पुलिस में ख़त्म हो रहा है।
और इसको टेररिस्ट और आतंकवादी घोषित करके कि ये आपराधिक है, चोर है, डकैत है। एक देश की सैनिक, रिटायर्ड सैनिक चोर डकैत होता है। आज देश की देश जो है हम लोग सुरक्षित हैं सैनिक के बल पर। इस देश का नागरिक जो है भारत देश का, चाहे प्रधानमंत्री हो, अब मुख्यमंत्री है, जो कलेक्टर, जो भी लोग हैं, आम जनता हो, बॉर्डर पर लड़ रहा है, दूसरा देश आक्रमण जो करता है उसे पंगा लेता है, टक्कर लेता है देश का, इस देश का सैनिक, उस सैनिक को आतंकवादी और टेररिस्ट कह के, और जो ग्रामीण लोग जो बोला बोला शासन प्रशासन के हवाले जब गया वो भी बोल दिया कि आपराधिक है। ये चिल्लाते रहा कि हम रिटायर फौजी हैं, हमको बचाइए पहले।
तो दोषी नहीं हुआ, बोलिए दोषी नहीं हुआ। ये लोग माफियागिरी करते हैं। अभी अभी के डेट में अफसरशाही है। ये थाना प्रशासन जो है ये बिल्कुल मिलीभगत है। सब जगह घटना इतना, इससे पूर्व में भी ये आवेदन दे चुका है तीन चार बार, एक भी कार्रवाई नहीं किया। पैसा चाहिए दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तब जाएंगे। उसको भी चाहिए एक सौ बारह जो है उसको भेज देता है, वो भी टका खोजने लगता है। ये सब खानापूरी करते हैं वो। ये सही न्याय नहीं मिलता है लोगों को। अब लोगों को जागरूक होना पड़ेगा, सब समाज में एक्टिव होना पड़ेगा। उसके भरोसा हम लोगों का ज़िंदगी नहीं है बचने वाला। अब सब आदमी संगठित होके विचार विमर्श सब गांव में वार्ड में कीजिए और सब अपना आप को सुरक्षा के लिए तैयार रहिए। शासन प्रशासन पर से भरोसा हम लोगों को उठ चुका है। इसमें अगर न्याय नहीं मिलेगा तो हम लोग उग्र आंदोलन करेंगे, चरणबद्ध आंदोलन करेंगे, चक्का जाम कर देंगे कोसी सीमांचल में। और आर्मी का, फौज विभाग का भी ऐलान कर दिया है कि हम लोग भी धरना प्रदर्शन करेंगे, हम लोग भी साथ देंगे, हम लोग को भी जितना सामर्थ्य होगा उतना चक्का जाम करेंगे चारों तरफ। जब तक इसको न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम लोगों को आत्मा का शांति नहीं मिलेगा। न्याय लेके रहेंगे और दोषी को फांसी पर चढ़ा के रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं उसको, चाहे जो करना पड़ेगा करेंगे। इसके लिए हम लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जितने भी Social Media के लोग हैं उनसे भी आग्रह करते हैं अधिक से अधिक इस मामला को सरकार की कान जो बहिर हो चुका है उसकी कान को, पर्दा को फाड़िए और वह सुने और आँख जो मूंद के बैठा हुआ है वो भी आके देखे और इसको न्याय मिले, तब इस, इसको मुक्ति मिलेगा, शांति मिलेगा। चंद शब्दों के साथ आप लोगों को बहुत बहुत अपना।
ठीक है, तो अभी आपने सुना, ये ज़िला परिषद बेबी यादव जी थे जिन्होंने अपनी बातें रखी है। और जो हत्या यहाँ पर हुई है, ये हत्या वाकई निर्मम है। हद तो उस वक्त हो गया जब पुलिस जो संबंधित थाना है, मुरलीगंज थाना, वहाँ की जो पुलिस है उसने जो थाने के अंदर इनके साथ व्यवहार किया वो अमानवीय है, बर्बर है। वो जब दृश्य आप देखेंगे तो आप भी विचलित हो जाएंगे। उस प्रकार से एक जो एक्स आर्मी है, पूर्व आर्मी, उनके साथ किया गया है, वो हकीकत में अमानवीय है। इसे लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। फिलहाल के लिए मुझे इमरान को और सहयोगी जयराम को दीजिए यहीं पर इजाज़त। नमस्कार।